Friends, welcome back to my channel Jagat classes Kakrabad. दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं सप्लीमेंट्री विटा से थर्ड लेसन, जिसका नाम है journey to the end of the earth. मतलब एक ऐसी जर्नी जिसे अर्थ के एंड का एहसास हो, एक ऐसी जर्नी, एक ऐसी यात्रा जिसको लिखा है तिशानी दोषी ने। ये इनका खुद का एक अनुभव है, ठीक है, इन्हीं के द्वारा ये ऑटोबायोग्राफी समझ लीजिए लिखी गई है। और इस चैप्टर के अंतर्गत हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन आंसर देखेंगे। थोड़ा सा ये टिपिकल चैप्टर था, लेकिन काफ़ी कोशिश की है हमने, इसको टिपिकल होने नहीं दिया है मैंने, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे कहेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और हो सके तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये अपने जानने वालों तक ज़रूर पहुंचाइएगा, क्योंकि बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। तो आइए हम शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, How did the author reach reach Antarctica? Antarctica Antarctica जो है इज़ अ कंटिनेंट। आप समझते हैं कि कंटिनेंट है, सोशल स्टडी में पढ़ते हैं हम लोग कंटिनेंट के बारे में, तो वही कंटिनेंट है। तो आथर जो है अंटार्कटिका कंटिनेंट पर कैसे पहुंचा? आथर यानी कि जो लेखक, यानी कि आथर कौन, तिशानी दोषी जो है, ये जो है अंटार्कटिका पर कैसे पहुंची? आंसर देखेंगे, the author travelled to Antarctica. तो ऑथर यानी कि तिशानी दोषी ने यात्रा की टू अंटार्कटिका, यानी कि ये अंटार्कटिका तक कैसे? On a Russian research vessel. Russian का मतलब हो गया रूसी, रिसर्च अनुसंधान और वेसल्स यानी कि पोत, रूसी अनुसंधान पोत। एक एक शब्द हम आप कर आपके लिए लेकर आए हैं, एक एक शब्द का वर्ड मीनिंग, तो इसको ध्यान से देखिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। तो जो ऑथर तिशानी दोषी हैं वो अंटार्कट अंटार्कटिका तक रूसी अनुसंधान पोत के माध्यम से, जिसका नाम एकेडमिक शाकल्स्कीय साकल्स्कीय है, इसके माध्यम से ये वहां तक पहुंची थी ट्रैवल करके। She travelled over hundred hours, उन्होंने लगभग जो है सौ घंटे कह सकते हैं, सौ घंटे से भी ज़्यादा, या फिर ये मान के चले कि लगभग सौ घंटे तक यात्रा की, इन कॉम्बिनेशन मिश्रण में of a car and aeroplane and a ship, मतलब जलयान, वायुयान और कार के सम्मिश्रण से, यानी कि इन सभी चीज़ों से हेल्प लेकर के, लिफ्ट लेकर के ये जो है लगभग सौ घंटे की यात्रा करके ये जो है कहाँ पहुंची थी, अंटार्कटिका पहुंची थी।
She she crossed, उन्होंने पार किए थे कि, क्या? नाइन टाइम जोन, मतलब नौ समय क्षेत्र। समय क्षेत्र आप समझते हैं कि जैसे आप अपनी वॉच में देखिए आपके यहाँ कुछ और बज रहा होगा, कोई टाइम कहीं का और होता है, हम लोगों के यहाँ दिल्ली कोलकाता टाइम लगा लेते हैं, ठीक है, जैसे कि हमारे यहाँ कोई और टाइम है, आप ऑस्ट्रेलिया अमेरिका में देखिए जाके वहाँ पे एक दूसरा टाइम हो रहा होगा। तो इस तरह से उन्होंने करीब काफ़ी लंबी यात्रा की थी। तो नौ समय क्षेत्र बदले थे, छः सिक्स चेक पॉइंट बदले थे। चेक पॉइंट का मतलब होता है जांच चौकियाँ। तो नौ समय क्षेत्र, छः जांच चौकी या चौकियाँ और थ्री बॉडीज ऑफ वाटर और तीन जो है जल, हम कह सकते हैं तीन जल निकाय उन्होंने मतलब पार किए थे। एंड मैनी इकोस्फर्स, इकोस्फर्स का मतलब होता है जैव मंडल। क्या होता है? जैव मंडल। तो कई सारे उन्होंने जैव मंडल पार किए थे, जल तीन जल निकाय पार किए थे, पांच चेक पॉइंट्स यानी कि जांच सॉरी छः चेक पॉइंट्स यानी कि छः जांच चौकियां, नौ समय क्षेत्र पार करके वो सौ घंटे का ट्रैवल करके रूसी अनुसंधान पोत के माध्यम से वो अंटार्कटिका पहुंची थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what was the wonder? Wonder means आश्चर्य। What was the wonder author realised? Author को जो है कौन सा आश्चर्य रियलाइज हुआ, अनुभव हुआ, उन्होंने क्या आश्चर्य महसूस किया रीचिंग अंटार्कटिका? अंटार्कटिका कंटिनेंट पर पहुंच करके जो लेखिका है तिशानी दोषी ने क्या आश्चर्य उनको महसूस हुआ, उन्होंने उनको कैसा लगा, ये कह सकते हैं। देखेंगे आंसर, द फैक्ट दैट, तथ्य, फैक्ट का मतलब तथ्य, एक ऐसा तथ्य दैट जो India and Antarctica were once part of the same land masses, एक ऐसा तथ्य कि जो इंडिया और अंटार्कटिका यानी कि भारत और अंटार्कटिका दोनों एक ही, लिखा हुआ है once part of the same land, एक ही भूखंड के पार्ट थे। इस बात ने जो है उनको सरप्राइज किया कि भारत और अंटार्कटिका दोनों एक ही भूखंड के भाग हैं। इस बात ने लेखिका को, तिशानी दोषी को आश्चर्य किया इस बात ने। शी वाज आल्सो सरप्राइज्ड, और वह इस बात से भी सरप्राइज्ड हुई, मतलब आश्चर्यचकित हुई, at its immensity and isolation, और इसकी जो है अनंतता को देख करके, विशालता को देख करके, वो बहुत बड़ा था ना, उसकी विशालता को देख करके और उसके अलगाव एकांतता को देख करके वो बहुत ही सरप्राइज्ड होती है। तो दो बातें, एक तो भारत और अंटार्कटिका जो है दोनों एक ही भूखंड के भाग थे, इस बात ने उनको आश्चर्यचकित किया। दूसरा, जब वो वहां पर पहुंची तो उसकी जो विशालता, अनंतता को और एकांतता और अलगाव को देख करके भी वो सरप्राइज हुई थी। ये दो बातें थी जिनसे जो है वो जिसमें जो है जिस बात ने उन्हें आश्चर्यचकित कर दिया था। ये दो बातें जो मैंने अभी आपको बताई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, third, what was Gondwana? Gondwana क्या था? तो आंसर देखेंगे, Gondwana was a giant amalgamated southern super continent. जो गोंडवाना है एक विशाल एकीकृत, विशाल एकीकृत दक्षिणीय विशाल महाद्वीप था, या अति महाद्वीप इसको कह सकते हैं। ये कब था? 650 मिलियंस ईयर्स एगो, 650 मिलियन वर्ष पूर्व। गोंडवाना 650 मिलियन वर्ष पूर्व एक विशाल एकीकृत दक्षिणी विशाल महाद्वीप हुआ करता था। Centred around the present day Antarctica. वहाँ पर प्रेजेंट डे यानी कि वर्तमान समय में जो अंटार्कटिका है उसके सेंटर में हुआ करती थी। 650 मिलियन वर्ष पूर्व गोंडवाना हुआ करता था, जिसके मध्य में जो है सेंटर्ड थी around the present day Antarctica. इस वक्त प्रेजेंट में जहाँ अंटार्कटिका है उसके मध्य में कह सकते हैं कि वो जो है मिलियन, 650 मिलियन वर्ष पूर्व गोंडवाना एक विशाल एकीकृत साउथर्न यानी कि दक्षिणीय विशाल महाद्वीप हुआ करता था। इट्स क्लाइमेट वॉज वार्मर, और उसका जो क्लाइमेट था वो गर्म था। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे, how was, sorry, how is the present globe, मतलब वर्तमान जो ग्लोब है वो कैसा है शेप्ड में, विच वी नो टुडे, जैसा कि हम उसे आज जानते हैं वर्तमान में इसका जो शेप है ये कैसे, मतलब कैसे हो सकता है। Around the times when dinosaurs were wiped, कहा गया उस दौरान यानी कि जब डायनासोर्स जो है उस समय के बारे में बात कही जा रही है कि जब डायनासोर्स जो है वो मिट गए, विलुप्त हो गए थे। And the age of mammals got under way. Mammals का मतलब होता है स्तनधारी, स्तन, स्तनधारी। इसका जो शेप ये है ये तब से बना हुआ है जब डायनासोर्स विलुप्त हुए थे और जो है मैमल्स यानी कि स्तनधारियों का जो है एज यानी कि समय युग आया था। गोट अंडर वे का मतलब आरंभ हुआ था, जब डायनासोर्स मिट गए और स्तनधारियों का युग आरंभ हुआ। द लैंड मैसेस और जो भूखंड थे वर फोर्स्ड, ये मजबूर हो गए, बाध्य हो गए टू सेपरेट, अलग होने के लिए इनटू कंट्रीज, मतलब देशों में विभाजित होने के लिए ये मजबूर हो गए। शेपिंग द ग्लोब्स, तब से जो है इस ग्लोब का जो शेपिंग है much as, as much as Sorry globe much as we know it today. जैसा कि आज हम जानते हैं कि ग्लोब का जो शेप है ये जब डायनासोर विलुप्त हुए और स्तनधारियों का समय आया, युग आरंभ हुआ, जो हमारे भूखंड थे वो कंट्रीज में बटना उनकी मजबूरी हो गई, तब से लेकर के जो है हमारा जो ग्लोब है जैसा कि आज हम जानते हैं ये तब से है, जब ये ये सब सारी चीज़ें घटित हुई थी तब से हमारा ये जो ग्लोब है इसका शेप तभी से है, जैसा कि आज हम उसको ग्लोब पर देखते हैं, नक्शे पर देखते हैं। ग्लोब होता है ना, स्कूल में रखा होता है, वो तब से है जब से डायनासोर विलुप्त हुए थे और स्तनधारियों का युग आरंभ हुआ था और जो कंट्री है ये मजबूर हो गई थी, बाध्य हो गई बटने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what can be mind boggling thing. Mind boggling का मतलब होता है विलक्षण, चौंका देने वाली, दिमाग को हिला देने वाली, वो कौन सी थिंग्स थी अबाउट द हिस्ट्री, हिस्ट्री यानी कि इतिहास की, इन अ मिलियंस ईयर्स। इसमें कहा जा रहा है कि मिलियंस ईयर्स बाद जो है हिस्ट्री में ऐसा क्या होगा जिससे जो है हमारा दिमाग, हमारा क्या मतलब आप सभी का, सभी लोगों का दिमाग हिल जाएगा, ऐसा क्या होगा। तो आइए आंसर देखते हैं कि it can be mind boggling that, दिमाग को हिला देने वाली जो बात है, दैट इन मिलियंस ईयर्स, जो मिलियंस ईयर्स में होगी जाके, वो क्या होगी कि इंडिया पुश्ड नॉर्थवर्ड्स, जो इंडिया है ये नॉर्थ की ओर यानी कि उत्तर की ओर जो है जैमिंग अगेंस्ट एशिया, उत्तर से एशिया की ओर कह सकते हैं, उत्तर की ओर एशिया की ओर ढकेला जा रहा होगा, खिसक रहा होगा। टू बकल इट्स क्रस्ट, और इसके भूपटल को पिचकाते हुए, इसके भूपटल को पिचकाते हुए इंडिया जो है उत्तर से खिसक करके यानी कि आता हुआ किधर, एशिया की ओर आ रहा होगा। फॉर्म द हिमालयस, और हिमालय बना रहा होगा, भूपटल को पिचकाते हुए हिमालय का निर्माण कर रहा होगा। कब? मिलियंस ईयर बाद हिस्ट्री में कुछ ऐसा होगा। और साउथ अमेरिका जो है ड्रिफ्टेड ऑफ यानी कि खिसक करके, साउथ अमेरिका खिसक करके नॉर्थ अमेरिका को ज्वाइन कर रहा होगा, यानी कि उसमें मिल रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, What was a chilling prospect for the author. Author के लिए यानी कि जो दोषी हैं तिशानी दोषी, उनके लिए जो चिलिंग प्रोस्पेक्ट था यानी कि कपकपा देने वाला दृश्य वो कौन सा था, वो देखेंगे आंसर में। द ऑथर यानी कि जो लेखिका थी Tishani Doshi is a sun whispering South Indian, मतलब वो दक्षिणीय भारतीय महिला थी, जो सूर्य की पूजा करने वाली एक दक्षिणीय भारतीय महिला थी तिशानी दोषी। शो इसलिए it was a chilling prospectus for her, इसलिए ये उनके लिए कपकपा देने वाला दृश्य था। क्यों था? टू स्टे, वहाँ रुकना, कहाँ रुकना? इन अ प्लेस वेयर, एक ऐसे स्थान पर जहाँ 90% ऑफ अर्थ्स टोटल आइस, अर्थ पर हमारे जितना भी आइस है, इस अर्थ पर हमारे जितना भी आइस है उसका 90% आइस उस जगह पर था। कहाँ? अंटार्कटिका पर। तो ऐसा व्यक्ति जो सूर्य की पूजा करने वाला हो और उसको ऐसी जगह भेज दिया जाए जहाँ पर पूरी पृथ्वी का 90% बर्फ एकत्रित हो, तो वहाँ पे कपकपा देने वाला ही तो दृश्य होगा, ठंड बहुत ज़्यादा होगी, जहाँ वो दो हफ्ते से ज़्यादा, स्टोरी पढ़ेंगे तो इसमें पाएंगे कि दो हफ्ते से भी ज़्यादा उनका वहाँ रुक पाना असंभव था। वॉल्यूम्स आर स्टोर्ड, यानी कि 90% अर्थ का टोटल बर्फ का 90% बर्फ वहीं पर स्टोर था। तो ये बात जो थी उनके लिए चिलिंग प्रोस्पेक्ट थी, यानी कि उनके लिए कपकपा देने वाला दृश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, seven and last question of the part. हम पार्ट दो में आपको देंगे, part one and part two, because one part में बहुत ही लॉन्ग हो जाता है जिसकी वजह से बच्चे उसको बोरिंग महसूस करते हैं, देखते नहीं हैं। तो क्वेश्चन नंबर हम सेवन तक ही देंगे पार्ट वन में, और बाकी के जो एट से फोर्टीन तक अदर पार्ट में देंगे, ठीक है, जिससे आपका मन भी लगा रहेगा पढ़ने में और वीडियो भी लॉन्ग नहीं होगा। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा, जिससे उनकी भी हेल्प हो, हो सके। तो आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। What does one feel, कोई क्या फील करता है इन अंटार्कटिका? आप हो, हम हो, कोई क्या फील करता है अंटार्कटिका पर जा करके, या अंटार्कटिका में जब वो होगा तो वो क्या फील करेगा? How it is captured visually, how it is captured visually, how it is captured visually, मतलब वो किस प्रकार की जो है दृश्य को वो कैप्चर करेगा या कैसे कैप्चर करेगा, किस तरह के दृश्यों को और कैसे कैप्चर कर सकता है, यानी कि क्या नज़ारा उसके सामने होगा, फिर वो क्या करेगा या कैसे उसको कैप्चर कर सकता है, ध्यान दे सकता है, उसको अपने मन में बसा सकता है कि आप कहीं भी घूमने जाते हैं तो वहाँ के दृश्य को आप कैप्चर करते हैं ना, वैसे ही कहा गया है। तो आइए आंसर देखते हैं कि कोई भी कैसे जा अंटार्कटिका पर कैसे फील करता है, है ना, वहाँ जाकर के क्या उसको रियलाइज होगा, क्या अनुभव करेगा वो। तो आइए देखते हैं answer. One loses the all earthly sense, वो जो है अर्थली सारे सेंस, यानी कि वो अपनी शुद्ध बुद्ध एक तरह से कह सकते हैं कि खो देगा।
वहाँ पर कुछ ऐसा देखेगा कि उसको अपने जीवन की, जैसे कि घर बार, स्कूल, पड़ोस, जो भी है, मतलब कुछ उसको याद ही नहीं रहेगा, वो अपनी शुद्ध बुद्ध खो देगा वहाँ का नज़ारा जो देख करके। एकदम भव्य है, एकदम अलग है, है ना, बहुत ही अच्छा है। ठंड तो है लेकिन बहुत अच्छा है। वहाँ जा कर के कोई भी अपनी सारी सुध बुध ही खो देगा, उसका स्वरूप भूल जाएगा और अपना समय भूल जाएगा। इन अंटार्कटिका, अंटार्कटिका में, यहाँ पे इन लगा लीजिएगा, in Antarctica. The visual scale range from, जो विजुअल स्केल रेंज है उसकी जो देखने की जो क्षमता कह सकते हैं कि वो वहाँ पर लास्ट में लिखा ना था कैप्चर्ड विजुअली, वो क्या क्या वहाँ पर कैप्चर कर सकता है, देख सकता है, तो वो क्या क्या देख सकता है। देखिए कौन सी रेंज होगी, मतलब सब कुछ होगा। फ्रॉम द माइक्रोस्कोपिक, मतलब एक सूक्ष्मदर्शिता, यानी कि छोटे से छोटा कह सकते हैं, छोटे से छोटी चीज और से लेकर के बड़ी से बड़ी विशाल काय या विशालता, तो छोटे से छोटे जीव से लेकर के बड़े से बड़े विशाल काय जीवों को, जैसे कि छोटे से छोटा यहाँ कहा जा सकता है कि मच्छर, हम्म, मच्छर बहुत छोटा होता है, एक मच्छर से लेकर के एक छोटे जीव से लेकर के माइट्स तक, इसका तो छोटा जानवर लिखा हुआ है, लेकिन एक हम लोगों के बालों में जो एक वो होती है ना रूस, एक क्या बोलते हैं, एक लीक होती है, एक मच्छर होता है, मच्छर तो बड़ा होता है खैर वो आप देख सकते हैं, लीखें होती है बहुत ही छोटी छोटी, वो तक, मतलब उतने छोटे छोटे, अब उनको तो नहीं कहेंगे लेकिन उतने छोटे छोटे जीव आप वहाँ पर देख सकते हैं। टू ब्लू व्हेल, आप नीली व्हेल भी देख सकते हैं, एंड आइसबर्ग, यानी कि आइस मतलब तो समझते हैं ना बर्फ, तो हिमशैल, हिमखंड कह सकते हैं, हिमशैल एज बिग एज, इतने बड़े बड़े आप हिमशैल देख सकते हैं, जैसे कि मानो कोई कंट्री, यानी कि कंट्री जितनी, कंट्री यानी कि देश जितने बड़े, कंट्रीज लिखा है ना कि देशों जितने बड़े बड़े हिमशैल, जितना बड़ा आप समझते हैं कि देश होता है ना, कि जैसे भारत देश कितना बड़ा है, कोई अथा ही नहीं है, आप एक नज़र में उसको देख नहीं पाओगे, खड़े होगे तो दो चार दस घर दिखाई देंगे, कितना दूर देख लेंगे। क्या आप एक नज़र में लखनऊ और ये जैसे भी जहाँ भी रहते हैं, क्या आप कितना देख सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा? तो उसमें कहा गया कंट्रीज़ जैसे, मतलब देश जैसे बहुत बड़े बड़े हिमखंड हिमशैल, हिमशैल हैं जो देख करके कोई भी चकरा जाएगा। ब्लू व्हेल्स, नीली मछलियाँ आप देख सकते हैं, छोटे छोटे मतलब कण के बराबर के जो है आप जीव देख सकते हैं, मच्छर जैसे छोटे जीव देख सकते हैं, छोटी से छोटी चीज़ से लेकर के बड़ी से बड़ी चीज़ आप वहाँ पर पाएंगे। यही है विजुअल स्केल। तो गाइस ये थे आपके सेवन क्वेश्चन आंसर। वीडियो बहुत ही लॉन्ग जा रहा है, अब हम यहीं पे समाप्त करेंगे। तो चलते चलते कहेंगे एक बार और कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, thank you so much for watching my videos.